हम लोगों की बात को सरकार तक पहुंचा ही नहीं रहे, बल्कि सरकार के तंत्र में जो लोग कान में तेल डाल करके सो रहे हैं, बल्कि उस तेल को निकाल करके आपने ज़बरदस्ती उनको जो है सुनवाने का भी प्रयास किया है, हमने देखा है। देखिए, दोहरी नीति की जहाँ तक बात है सरकार की, यह अपने चरित्र से सिद्ध कर दिया है कि वह सरकार जो है दोहरी नीति कर रही है। अभी हमारी माने महिला शिक्षिका कह रही थी कि बड़े बड़े पंडाल लगा करके तमाशा किया जा रहा है कि बीपीएससी वाले शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटेंगे। मैं आपको बता दूं कि सरकार का समावेशी विकास का नारा है। समावेशी विकास इनका क्या है? सामान्य शिक्षक, सामान्य बच्चे। शिक्षा के मामले में देखें तो।
नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं ek news24। आप देखिए गर्दनीबाग धरना स्थल पर आते हुए हमारे तिरपन दिन बीत चुके हैं। कहने का अर्थ यह है कि बीते तिरपन दिनों से लगातार विशेष शिक्षक धरना पर बैठे हुए हैं। चलिए ज्यादा बातें ना कर कर हम यही पूछेंगे, तिरपन दिन हो चुके हैं, अब क्या लग रहा है?
अब हम लोग आमरण अनशन करने के तैयार हैं हम लोग हैं।
अच्छा, मतलब सोच लिए कि अब अनशन करना है?
हाँ, आमरण अनशन करना है। अब देख रहे हैं कल माननीय मुख्यमंत्री जी कल जा रहे हैं, शिक्षकों लोग के पूरा जमवारा लगा के उनको दे रहे हैं, टेंट पंडाल लगा के उनको आमंत्रण करके पूरा एकदम सब कुछ तैयारी करके उनको नियुक्ति पत्र दे रहे हैं। हम लोग अब लगभग दो महीना होने को है। अब बीस माननीय मुख्यमंत्री जी को सरकार को दिव्यांग बच्चों को सोचना नहीं है। चाहे अपर मुख्य सचिव हो जाते हैं विद्यालय में जांच करने हैं, लेकिन कभी पूछते हैं कि दिव्यांग बच्चे कितने हैं, पढ़ रहे हैं कि नहीं, कौन पढ़ाते हैं, कोई कभी कोई नहीं पूछता है। तो दिव्यांग बच्चों के प्रति हम लोग संवेदनशील हैं, हम लोग हैं, लेकिन सरकार असंवेदनशील है। हम लोग आज तिरपन दिन से यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन कहीं कोई आप देख लीजिए किसी मीडिया में कि कोई अधिकारी हो, नेतागण हो, पक्ष हो, विपक्ष हो, कोई भी दिव्यांग ब-, ब-, हाँ, लुई ब्रेल दिवस दिन दिन दिसंबर बीस दिव्यांगता दिवस में फीता काटेंगे, दीप जलाएंगे, लेकिन उनके लिए शिक्षा कौन पढ़ाते हैं, पढ़ा रहे हैं, इतना दिन से कैसे कैसे रहे, उनके बारे में चिंता किसी को नहीं है।
चलिए, इन्होंने कहा कि आमरण अनशन करेंगे। चलिए, वो आमरण अनशन करना एक तरह से जायज़ ही है, क्योंकि इतने दिनों से अगर कोई बात नहीं सुन रहा है तो आप लोगों से जितना हो सकता है उतना आप लोग कर रहे हैं। बात करें लुई ब्रेल दिवस की, इन्होंने बात की कि फीता काटते हैं, इस बार तो फीता भी नहीं काटा गया।
बस इस साल तो हम लोग ये भी देखे कि विकलांग दिवस जो था, जो विश्व विकलांग दिवस तीन दिसंबर को होता है, उस समय भी अ, हमारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री जो हैं वो बीमार का बहाना बना करके घर में छुपे बैठे हुए थे, उस दिन भी नहीं आए थे। तो ये तो उनकी दिख रही है कि वे कितने संवेदनहीन हैं, हो गए दिव्यांग बच्चों के लिए कितने संवेदनहीन हो गए हैं, ये उन लोगों का दिख रहा है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं? आप आ, उनका जो दोहरी नीति अपनाए हुए हैं सकलांगों के लिए और विकलांगों के लिए, वो साफ साफ दिख रहा है। यहाँ आप देख रहे हैं कि कल जो तेरह दिसंबर को नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा, हाँ, किसके लिए बांटा जा रहा है? सामान्य शिक्षकों के लिए। कौन बच्चे सामान्य शिक्षक किसको पढ़ाएंगे? सामान्य बच्चों को पढ़ाएंगे। विकल जो दिव्यांग के जो शिक्षक हैं उनका क्या? उनके जो शिक्षक है जो बैठे हुए हैं उनके बारे में तो आपने नहीं सोचा अभी तक कि हाँ, जो इतने दिन से तिरपन दिन से धरना पर बैठे हुए, एक बार उनके हालचाल भी जाके पूछ ले कि आप इत, इतनी ठंड में किस तरह यहाँ पर बैठे हुए हैं और क्यों बैठे हैं, क्या बात हो गई आपके साथ जो कि आपने बैठे हैं, आप यहाँ पर बैठे हुए, आपने अभी तक संज्ञान नहीं लिया, लेकिन आप कल नियुक्ति पत्र बांटने के लिए आप बड़ा बड़ा पंडाल लगाया जा रहा है, सारा चीज़ तैयारी किया जा रहा है, कितने रुपयों का खर्चा हो गया होगा उसमें, वो सारे कार्य में, लेकिन आपने इस पर तो ध्यान नहीं दिया। ये उनकी कौन सी नीति है? वो कहते हैं कि हम बच, वैसे बच्चों के मुख्य धारा में शामिल करना है। मुख्य धारा में शामिल करने के लिए आपने समावेशी शिक्षा को चलाया। क्या कर रहा है ये समावेशी शिक्षा? कुछ कर रहा है? हाँ, जो बच्चे को हम लोग, जिस बच्चे को लोग जानते नहीं थे, उनको हम घर से उठा के विद्यालय तक लेकर के आए हैं और आज उनको उनके बारे में कुछ नहीं सोचना है।
उन्होंने कहा कि दोहरी नीति सरकार की है। साफ तौर पर हमें क्या पूरे बिहार को दिख रहा है कि जिस तरीके से दोहरी नीति चल रही है सामान्य शिक्षक और विशेष शिक्षकों के बीच में जो चलाया जा रहा है वो किस प्रकार से है। हम आपसे एक सवाल करेंगे कि अभी आप लोग निर्णय ले चुके हैं कि मामला अनशन पर बैठेंगे, तो एक तरफ आप लोग कहते हैं कि दोहरी नीति, आप लोगों को खुद पता है कि दो नीतियां चल रही है, और एक तरफ आप लोग कहते हैं कि हम आमरण अनशन करेंगे, तो फिर फायदा क्या होगा?
नंदन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कड़ाके की ठंड में विगत आप तिरपन दिनों से हम लोगों का न्यूज़ कवरेज कर रहे हैं और आप हम लोगों की बात को सरकार तक पहुंचा ही नहीं रहे, बल्कि सरकार के तंत्र में जो लोग कान में तेल डाल करके सो रहे हैं, बल्कि उस तेल को निकाल करके आपने ज़बरदस्ती उनको जो है सुनवाने का भी प्रयास किया है, हमने देखा है। देखिए, दोहरी नीति की जहाँ तक बात है सरकार की, यह अपने चरित्र से सिद्ध कर दिया है कि वह सरकार जो है दोहरी नीति कर रही है। अभी हमारी माने महिला शिक्षिका कह रही थी कि बड़े बड़े पंडाल लगा करके तमाशा किया जा रहा है कि बीपीएससी वाले शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटेंगे। मैं आपको बता दूं, कि सरकार का समावेशी विकास का नारा है। समावेशी विकास इनका क्या है? सामान्य शिक्षक, सामान्य बच्चे। शिक्षा के मामले में देखें तो दिव्यांग शिक्षक, दिव्यांग दिव्यांग बच्चे और दिव्यांग बच्चों के पढ़ाने वाले दिव्य माने विशेष शिक्षक कहीं इनके एजेंडे में दूर दूर तक नहीं है। यह हमारी बात को यदि सुनेंगे, जानेंगे तो यह जो है हमसे प्रश्न करें कि आप ऐसा क्यों। मैं यह सरकार को ब्लेम कर रहा हूँ, मैं सरकार पर दोष लगा रहा हूँ, मैं सरकार पर दोष मढ़ रहा हूँ कि सरकार जो है इनके सर्वांगीण विकास में, समावेशी विकास में सिर्फ और सिर्फ जात की राजनीति, वोट की राजनीति, सामान्य शिक्षक और सामान्य बच्चे जो उनको शिक्षित करने वाले हैं वो हैं। यह स्पष्ट अपने चरित्र से इसने सिद्ध कर दिया इस सरकार ने, इस महागठबंधन की सरकार ने। ये नारा लेकर के चले थे समावेशी विकास, कहीं समावेशी विकास नहीं है। यह इनकी गंदी मैंने सोच कह लीजिए कि आज हमारे वह दिव्यांग बच्चे जो है सड़क पे आ गए हैं कि उनका भविष्य जो है अधर में पड़ गया है। तिरपन दिनों से हम यहाँ बैठे हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई सारी क्या कहते हैं व्यवस्थाएं ठप पड़ी हैं। फरवरी माह में बोर्ड की परीक्षाएं शुरू होने, हम नहीं जाएंगे तो उनका परीक्षा नहीं होगा और निश्चित रूप से जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी हम यहाँ से जाएंगे नहीं। रही उग्र प्रदर्शन की बात, तो देखिए सरकार ये चाहती है कि ये उग्र प्रदर्शन करें, लाठी डंडा खाएं, हम इनको पीटे पिटवाएं, ठीक है। हमको उसके अलावा और भी उग्र प्रदर्शन करने का तरीका था, हम इनकी धज्जियां उड़ा देंगे, इनके एजेंडे की एक एक धज्जियां उड़ा देंगे। हम घर घर जा करके हम प्रचार प्रसार अभी से कर रहे हैं, हम लोग दिव्यांग बच्चे का अभिभावक के घर जा करके संपर्क कर रहे हैं, टेलीफोनिक माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, कि चाहे पार्टी कोई भी हो, राज्य की पार्टी हो, राष्ट्र की पार्टी हो, भाजपा इस समय केंद्र में है। भाजपा को चाहिए कि विपक्ष के लोग मिल करके पक्ष वाले पर दबाव बनाते कि जिस मामले के लिए बैठे हैं इनकी मांग पूरा हो। यहाँ आए आप देखें नंदन जी कितने मंत्रियों विधायकों का आपने न्यूज कवरेज किया, अपनी रोटी से करके सारे विपक्ष वाले गए हैं, चाहे वो भाजपा का नेता हो।
इस पर हम आपको बता देते हैं कि जिस प्रकार से ये कह रहे हैं, आपको फिर से एक बार बता देते हैं कि भाजपा कार्यालय के भी प्रवक्ता यहाँ पर आए, राजद कार्यालय के भी प्रवक्ता यहाँ पर आए, के के पाठक जी से भी इनकी बातें हुई, लेकिन बस बातें हुई, बस आए, उसके अलावा और कुछ नहीं।
नहीं, हम तो देखिए मेन चीज है कि ये आए और कहीं कुछ नहीं और लेकर के गए। एक तो हमारे बीच में जीवन कुमार एमएलसी साहब आए थे, कहे थे कि बड़ी संवेदनहीन सरकार है, हम दो से चार दिन के अंदर में जो है हम रिजल्ट दिखवाएंगे, और आकर के चले गए, कहीं उनका रिजल्ट नहीं आ रहा है। संपर्क हम लोग कर रहे हैं तो पता चल रहा है कि उनके पास समय नहीं है कि हम लोगों से बात करें। और मैं बता दूं, के के पाठक जी से चार राउंड की वार्ता हुई और चारों राउंड में उन्होंने हमसे यह कहा कि भाई आपकी बात के लिए हम गंभीर हैं, आपका काम होगा।
ये किस किस बात के पदाधिकारी हैं, कौन सा परिवर्तन कर रहे हैं? ये जा रहे हैं, घूम घूम रहे हैं फील्ड में, कभी यह पता कर रहे हैं कि दिव्यांग बच्चे जो होते हैं उनकी क्या स्थिति है, क्या माहौल है, वो कैसे जी रहे हैं, कैसे उनका शिक्षण कार्य हो रहा है, कैसे उनकी व्यवस्थाएं हैं। सारी व्यवस्था लचर पचर पड़ी है, लेकिन ये सरकार को दिखा रहे हैं। ये चूँकि सक्षम पदाधिकारी हैं और हम यहाँ अक्षम होकर के बैठे हैं। सर ये ये सरकार के तंत्र में ये जो अधिकारी अपने आप को यह मनवाने में लगे हुए हैं, लोहा अपना मनवाने में, कि सरकार की नज़र में हम अच्छा बना रहे हैं। नंदन जी, मैं बता दूं कि आने वाला समय अपर शिक्षा सचिव महोदय को मैं निवेदन पूर्वक कर रहा हूं कि यदि आप हमारी बातों को गंभीरता से नहीं लेंगे तो आपको आने वाला समय माफ नहीं करेगा। बिहार राज्य के दिव्यांग बच्चे और उनके पढ़ाने वाले शिक्षक आपको कभी क्षमा नहीं करेंगे। और कहीं ना कहीं न्याय करने वाला सबसे बड़ा न्यायाधीश भी देख रहा है, आपके साथ न्याय नहीं होगा। आप जो अन्याय कर रहे हैं हम लोगों के साथ, उनको भी इस बात को गंभीर होना चाहिए इस बात पर कि हम विगत तिरपन दिनों से इस कड़ाके की ठंड में पड़े हैं, या इसलिए हम लोगों को नहीं पूछ रहे हैं कि इनका, इन सबों का कम अल्प, अल्पतम वेतनमान है, पैसा खत्म हो जाएगा, ये घर चला जाएगा। हम शुरू के दिनों में भी कहे थे हम मर जाएंगे, मिट जाएंगे, लेकिन हम सर झुका करके यहाँ से नहीं जाएंगे। हम यहाँ से प्राप्त करके अपने संवैधानिक अधिकारों को प्राप्त करके यहाँ से जाएंगे। और के के पाठक, यदि आप अपने मुख्यमंत्री को या किसी राजनेता को खुश करने के लिए कर रहे हैं तो एक दिन आपको भी यही इस बिहार राज्य की जनता, दिव्यांग बच्चों के अभिभावक, हम लोग आपको जो है बाहर का रास्ता ही नहीं दिखाएंगे, बल्कि आपको विवश कर देंगे आपके कर्तृत्व पर, आपके नेतृत्व पर, और आप जवाब नहीं दे पाइएगा और आप भी मानसिक रूप से विक्षिप्त हो जाइएगा, जैसे हमारे मानसिक मंद बच्चे हैं। हम लोग विक्षिप्तता की स्थिति में आ गए हैं। हम लोग जो है, हम लोग हमारे आज स्थिति यह है कि हम लोग क्या कहते हैं, तमाम तरह की समस्याओं से जूझ रहे हैं, लेकिन फिर भी सरकार से गलत गलत क्या कहते हैं तरीके से मांग मनवाने के लिए बाध्य नहीं कर रहे हैं। हम शांति के पुजारी हैं, लेकिन हम अहिंसा पर नहीं उतरेंगे, क्योंकि हमारी संख्या, सरकार इसलिए हमारी बात नहीं सुन रही है, हमारी संख्या बल नहीं है, हम जाति के नहीं हैं। क्या सरकारें इसीलिए होती हैं कि जाति के नाम पर और संख्या बल के नाम पर काम करती हैं? नहीं, समावेशी विकास में सब आते हैं। यदि यह सरकार नहीं चेती तो 2024 में लोकसभा चुनाव में अपना हश्र देखेगी। और हम लोग घूम घूम करके प्रचार प्रसार कर रहे हैं कि किसी भी सरकार, कोई भी कैंडिडेट यदि आपके दरवाजे पर जाए उसको भगाइए।
सकते हैं कि यहाँ पर गर्दनीबाग धरना स्थल पर पिछले तिरपन दिनों से विशेष शिक्षक लगातार आ रहे हैं, धरना दे रहे हैं, हम भी कवर कर रहे हैं उनका खबर, लेकिन बस मामला यहीं पर सलट कर रह जा रहा है कि हम आते हैं, खबर बनाते हैं और जाते हैं, खबर अपलोड होता है, विशेष शिक्षक देखते हैं और उसके बाद कोई भी निष्कर्ष नहीं निकलता है, कोई भी अंजाम नहीं निकलता। अब देखना ये होगा कि आखिर कब तक विशेष शिक्षकों द्वारा धरना जारी रहेगा और आखिर कब तक सत्रह सालों से जो विशेष शिक्षक कार्यरत हैं अपने इस काम को लेकर वो धरना देते रहेंगे। तो ऐतिहासिक रिपोर्ट, बाकी असर तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहें ek news24. मैं नंदन अपने सहयोगी पिंटू के साथ, धन्यवाद।